नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज सुबह सुबह घटित हुई एक घटना का अपडेट जानने के लिए। घटना क्या हुआ है? घटना हुई है कि इजराइल ने ईरान के ऊपर फाइनली गोला दाग ही दिया है। ये गोला दागने की जो खबर है, लेकिन यह कोई भी न्यूज़पेपर खुद के हवाले से कंफर्म नहीं कर रहा है। मतलब ये ऐसा हुआ है कि इंडिया ने जब पाकिस्तान के ऊपर एयर स्ट्राइक की थी तो पाकिस्तान सफाई देने बाहर आया और कहने लगा था कि मेरे ऊपर कोई भी गोला नहीं चलाया गया है। कुछ वैसा ही वाकया देखने को मिल रहा है। समझ में ही नहीं आ रहा है कि कंफर्मेशन मिली भी है कि नहीं मिली है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मीडिया ने इसको जंगल में आग की तरह फैला दिया है। ईरान ने अपने एयर स्पेस बंद कर दिए हैं, आवाजाही रोक दी है, दुनिया भर के अखबारों में छप चुका है कि इजराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है। आप भी देख लीजिएगा, सेशन कंप्लीट मैं आपके सामने कर रहा हूं। मैं सुबह छह बजे इस जानकारी को प्राप्त कर लिया था, लेकिन ना तो ईरान ने बोला ना इजराइल ने बोला, कोई भी ये नहीं बोल रहा है कि हमला हुआ है। हुआ क्या है आज के सेशन में देखने का प्रयास करते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली अखबारों में छप चुका है, हवाई जहाज उड़ने बंद हो गए हैं, तो अपडेट जान लेना जरूरी है। आपको याद होगा ईरान इजराइल की पूरी कहानी पर हमने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है एक अप्रैल से, ये अप्रैल की शुरुआत ही जबरदस्त हुई थी। एक तो मुद्दा यह है कि साहब एक अप्रैल के दिन से जब इजराइल ने सीरिया के अंदर कॉन्सुलेट पर हमला किया था ना, तब से ईरान मरा जा रहा था कि मैं बदला लूंगा, मैं बदला लूंगा। ईरान ने गोला चलाया, इजराइल के ऊपर चल चला गया। चलाने के बाद में इजराइल बोला कि अब मेरी बारी है, मैं बदला लूंगा। इस पर हमने पूरा सेशन किया है, हमने इस पूरी कहानी को आपको बताया था कि कैसे कैसे ये सारी घटना हुई थी, आप जाकर के सुन भी सकते हैं।
ने गोले चलाए और इजराइल गोले खा के शांति से बैठ गया, तो क्या आपको ये नहीं लगता कि ये एक?
अपडेट बनकर आता है कि इजराइल ने अपना बदला ले लिया है, और कहां पर? तो इस्फहान नामक जो जगह है वहां पर ईरान के अंदर इजराइल ने गोला दाग दिया है। अब देखो, मानना अपने लिए मजबूरी इसलिए हो जाता है कि अल जजीरा जैसे अखबार इसको न्यूज की हेडलाइन दे रहे हैं। यही नहीं, दुनिया भर के अखबार, Times of India, CNN, CNBT, NBC, the Guardian. मैं तो शुरुआत में कंक्लूजन दे रहा था कि कोई भी कंफर्मेशन ना चलाने वाला दे रहा है ना मारने वाला खाने वाला दे रहा है। दुनिया भर के अखबार दे रहे हैं कि Israel Iran war update, Israel conduct air strike, Israel strike Iran after weekend drone. यहां पर देखें Israel Israel launches missile attack, सब जगह इजराइल ने मिसाइल चला दिया। तो अभी आप फिलहाल के लिए इस न्यूज को ऐसे ही सुनिएगा कि इजराइल ने ईरान के ऊपर मिसाइल चला दिया है, ठीक है। इजराइल ने ईरान पर मिसाइल चलाया है और उसके पीछे का जो कारण बताया गया है वो है ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं खमनेई, उनका बर्थडे है आज। 19 अप्रैल को जन्मदिन आता है इनका, और इनके जन्मदिन के अवसर पर गोला चलाया है इजराइल ने और लिखा है हैप्पी बर्थडे। ये बहुत सारे ट्विटर हैंडल पर वायरल हो रहा है। विस्तार से सारी कहानी को सिलसिलेवार तरीके से सुनेंगे। अपडेटेड रहने के लिए गुजारिश आपसे केवल इतनी है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जान जैसे ही और भी कोई अपडेट इसमें आता है मैं इवनिंग में आपको सेशन बनाकर दे दूंगा। सब्सक्राइब करने के लिए बटन दिया हुआ है। यदि आप में से कोई भी साथी हमारा RAS फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहता है तो हमारा बैच 7500 में कंप्लीट जीएस फाउंडेशन 16 सब्जेक्ट के साथ उपलब्ध है। उसमें मैं एथिक्स पढ़ा रहा हूं। अगर केवल एथिक्स पढ़नी है तो ट्रिपल नाइन में उपलब्ध है। और जो ऑलरेडी Apni Pathshala के सब्सक्राइबर्स हैं, यानी कि जो एप्लीकेशन यूजर्स हैं, अगर वो एथिक्स कोड यूज करते हैं तो ये 499 में कोर्स मिल जाएगा। साथ ही साथ जीएस फाउंडेशन के लिए भी मैं आपको कहना चाहूंगा, साथ ही साथ मैं जीएस फाउंडेशन के लिए भी कहना चाहूंगा कि यदि आप में से कोई मेरा जीएस फाउंडेशन परचेज करना चाहता है तो वो 1499 में उपलब्ध है। और यदि पुराने विद्यार्थी अपना सब्सक्रिप्शन एक्सटेंड करना चाहते हैं तो वो सेवन डबल नाइन के अंदर by using coupon code Ankit fifty अपना एक साल का वैलिडिटी बढ़ा सकते हैं। बाकी हमारे नोट्स वगैरह सब मार्केट में उपलब्ध हैं, आप हमारे Apni Pathshala एप्लीकेशन पर एक बार जाकर सर्च कर लें। चलिए, तो फिलहाल के लिए हेडलाइंस की चर्चा अगर हम करें कि इजराइल कह रहा था कि मैं बदला लूंगा, तो जब ये बदला लूंगा वाली बात कह रहा था तो हुआ क्या? तो देखिए, आपको घटना याद होगी कि किस प्रकार से इजराइल पर हमले के बाद से लगातार यह बात देखी जा रही थी कि इजराइल, मतलब संडे के दिन जब यह घटना हुई थी उसके बाद से यह माना जा रहा था कि इजराइल बदला तो लेगा, बदला कैसे लेगा इसके बारे में बस कयास लगाए जा रहे थे। आपको मैं जानकारी दे दूं कि जब से इजराइल पर हमला हुआ ईरान का, तब से इजराइल वाले चार बार फुल टाइम कैबिनेट की बैठक बुला चुके हैं, वॉर कैबिनेट, और वो कैबिनेट बैठकों में यह डिसाइड किया जा रहा है कि हम क्या करें। 17 तारीख को इन्होंने वॉर कैबिनेट की मीटिंग बुलाई और वॉर कैबिनेट की मीटिंग बुला करके नेतन्याहू का बयान आया, और उस बयान को कल की तारीख में अगर आप देखें तो बयान यह था कि इजराइल अपने आप को डिफेंड करेगा। मतलब यह हुआ कि इन्होंने एक प्रकार से यह निर्धारित कर लिया कि हम तो बदला लेंगे। यह किसका कॉल था? नेतन्याहू का था। इन्होंने कॉल मतलब चार बार की मीटिंग में, तब से मार खाए बैठे हैं, तब से लेकर अब तक, रविवार से लेकर अब तक, कि भैया हम बदला लेंगे और हम बदला लेंगे। तो यहां पर यह जो चलती हुई फोटो दिख रही है आपको, जिसमें कि ये लुपझुप लुपझुप करता हुआ मिसाइल आपको दिख रहा है, यह प्रमाण है कि इनके ऊपर गोले आकर के गिरे हैं। यहां पर आपको ये बीच बीच में ब्लिंक करती हुई मिसाइलें दिखेंगी। रोक कर अगर मैं दिखाऊं तो आपको यहां पर दिख रहा होगा, ये ईरान पर आती हुई मिसाइल यहां पर दिख रही है। ये मिसाइल को रोक करके अगर फोटो में कैप्चर किया जाए तो इस तरह से है। भारत में जब सुबह छह बज रहे थे आज फ्राइडे के दिन, तो एबीसी न्यूज, जो अमेरिका की एक न्यूज एजेंसी है, उसके अधिकारियों की तरफ से, मतलब उसने अधिकारियों के हवाले से खबर दी कि ईरान के एक शहर जिसका नाम है इस्फहान, इस्फहान के एयरपोर्ट के पास धमाकों की आवाज सुनाई दी है। तो विजुअल्स भी आ गए, ऑडियो भी आ गया, और यह कहा गया कि इस्फहान एयरपोर्ट के पास, एयरपोर्ट के पास धमाके हुए।
ये एबीसी न्यूज जो अमेरिका की न्यूज एजेंसी है उसने अपनी तरफ से सुर्खी दे दी। ठीक है, ये सुर्खी जैसे ही आई तो Iran international English news channel ने भी इसको लिखा कि इजराइल ने कहा है कि उसने ईरान में अपना हमला करके अपनी एबिलिटी दर्शा दी है कि देखो हम तुमसे डरने वाले नहीं हैं, हम तुम्हारे ऊपर गोला चला सकते हैं। तो देखिए, the early Friday attack in Iran was intended to signal Iran that Israel had the ability to strike the country. मतलब ये केवल इसलिए कि अगर ईरान यह सोचकर खुश हो रहा हो कि हम इजराइल पर हमला कर दिए, अब इजराइल हम पर नहीं करेगा क्योंकि वो हमसे डर गया है, तो हम डरे नहीं हैं, इसलिए इन्होंने मिसाइल चला दी है। बस ये तस्वीर इन्होंने दिखा करके ये बात बोल दी। ठीक है साहब, तो ये ईरान का मैप देख लीजिए, ईरान की राजधानी तेहरान देख लीजिए, और तेहरान के साथ में आपको यहां पर इस्फहान करके जगह दिखाई दे जाएगी। अब इस्फहान जगह को ही क्यों टारगेट किया गया, क्या इसके पीछे कोई कारण है क्या? कारण है सब। कारण यह है कि इस इस्फहान के आसपास के क्षेत्रों में ही ईरान के द्वारा अपनी न्यूक्लियर वेबसाइट का काम चल रहा है, वेबसाइट का नहीं, न्यूक्लियर साइट चल रही है इनकी, न्यूक्लियर एनरिचमेंट, न्यूक्लियर वेपन बनाना, न्यूक्लियर रिएक्टर बनाना, जो कार्यक्रम चल रहा है ना ईरान का, वो असल में इसी इस्फहान के आसपास चल रहा है। कुछ दिनों पहले मीडिया में ये सुर्खियां आने लग गई थी कि इजराइल अपने लेवल पर ऐसी जगह को टारगेट करेगा जहां से पूरे इजराइल को सबक मिल जाएगा। तो इस्फहान के एयरपोर्ट के पास मिसाइलें गिरी हैं, ऐसा ग्लोबल टाइम्स ने भी एबीसी न्यूज को कोट करते हुए कहा कि अमेरिकी मीडिया हैंडल कह रहे हैं। मैं इसीलिए कह रहा हूं ना, दुनिया भर के न्यूज में छप चुका है। आप देखिए, ग्लोबल टाइम्स कह रहा है कि Israeli missiles have hit a site in Iran, ऐसा यूएस मीडिया रिपोर्ट में आया है। ग्लोबल टाइम्स ने ऐसा कहा है, यूएस मीडिया रिपोर्ट में ऐसा आया। आप जहां तहां देखें, Iran international English flight from multiple Iranian airport suspended amid Israel attack. फिर खबर आती है कि जैसे ही यह हमला हुआ उसके बाद में ईरान के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आने वाली सभी फ्लाइट्स को सस्पेंड कर दिया गया है। आप यहां पर यह खबर देख सकते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि यह हमले की जो खबर है ना, हमला सही हुआ कि नहीं हुआ नहीं पता, हमले की खबर का प्रतिक्रिया दुनिया भर में दिख गया। अमेरिकी अखबार ने छापा, ग्लोबल टाइम्स ने छाप दिया, ईरान इंटरनेशनल कह रहा है कि फ्लाइट्स कैंसिल कर दी, और यह बात हुआ भी है। यहां पर यह तस्वीर देखें, ईरान की जो है, मतलब जो राजधानी है तेहरान, वहां पर फ्लाइट कैंसिल होने की ये जो आप देख रहे हैं, सारी फ्लाइट कैंसिल कर दी गई तुरंत, और लोगों से कहा गया कि वो तत्काल प्रभाव से एयरपोर्ट छोड़कर चले जाएं, यानी कि एयरपोर्ट को इवैक्यूएट करने की भी तत्काल जानकारी लोगों को दे दी गई। इसका मतलब कुछ तो हुआ था, जंगल में बिना आग लगे धुआं नहीं उठती। फ्लाइट रडार जो पूरी दुनिया भर की फ्लाइट्स को मॉनिटर करके लोगों को बताता है, उसने भी नोटम की बात करी कि साहब ऐसा कुछ हुआ तो है।
ईरान इंटरनेशनल लिखता है कि Iran lift flight restriction for Tehran airport. फिर कुछ समय बाद, यानी कि यह शुरुआत में हुआ कि सारी फ्लाइट्स को कैंसिल कर दो, लोगों को खाली करा दो, लेकिन तीन चार घंटे बाद खबर आती है, यानी कि सुबह छह बजे जहां पर फ्लाइट का हमले, ये बात की समझ में आई, दस बजे बाद आता है कि तेहरान आने वाली फ्लाइट आ जा सकती है, ऐसा ईरान ने अनाउंस कर दिया। कुल मिलाकर के हमले के तुरंत बाद से लेकर के अभी तक कोई भी प्रतिक्रिया दोनों देशों की तरफ से नहीं आई है। सब लोग ईरान अपनी तरफ से जो अपनी मीडिया है उसके माध्यम से बता रहा है, जैसे मैं आपको ईरान इंटरनेशनल की जो खबर खबर दिखा रहा हूं, लेकिन जो लोकल सरकारी न्यूज है वो दिखाने का प्रयास कर रहा है कि कुछ हुआ ही नहीं है, जिस इस्फहान की बात कर रहे हो वहां कुछ हुआ ही नहीं है, ऐसे अब दिखाने का प्रयास चल रहा है। इजराइल ने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक नहीं दिया है, ठीक है ना। ब्रेकिंग न्यूज बना करके सब तरफ यह चीज चल रही है और कहा जा रहा है कि इनकी फार्स न्यूज एजेंसी ने भी यहां पर धमाकों की आवाज के बारे में जानकारी दी है। फ्लाइट ट्रैकिंग, फ्लाइट जो वेबसाइट है फ्लाइट रडार, उसके अनुसार भी ईरान के एयर स्पेस को फ्लाइट डाइवर्ट करने के लिए कह दिया गया है। आठ विमानों के रास्ते बदलने की भी खबर है। बहुत सारे फ्लाइट्स को जहां से उड़े थे वहीं पर उतारने की बात चल रही है। अब ये जो इस्फहान करके जगह है, यह वो जगह है जहां पर नाटांज नामक जगह है। इस्फहान के मतलब एक तरह से समझिए कि इस्फहान जगह हो गई, उसमें नाटांज एक छोटी सिटी हो गई, ऐसे समझिए। तो यहां पर आप देखिए ये नाटांज करके जो जगह दिख रही है ना, नाटांज क्या है, इनका यूरेनियम एनरिचमेंट प्लांट है। यूरेनियम एनरिचमेंट प्लांट मतलब जो न्यूक्लियर वेपन के लिए जरूरी होता है ना, न्यूक्लियर वेपन में जो डालने के लिए यूरेनियम जरूरी होता है वो एनरिच्ड यूरेनियम होता है, यूरेनियम 235, ठीक है, उसको बनाने वाली जगह है नाटांज। तो वहां के पास में ये फ्लाइट हमला हुआ है ऐसा कहा जा रहा है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है और किस तरह से परोसा जा रहा है, तो आपको ध्यान होगा इस हमले को ईरान की तरफ से करवाने वाले जो व्यक्ति थे, जब ईरान ने इसराइल पर हमला किया था तो खेमनेई का नाम निकल कर आया था। ये वो धार्मिक नेता हैं जो ईरान के सुप्रीम लीडर कहलाते हैं। इनका जन्मदिन देखिए आप, तेरह अप्रैल उन्नीस उन्नीस अप्रैल उन्नीस थर्टी नाइन को इनका जन्म हुआ, तो इनका जन्मदिन है आज। इस तरह से इजराइल वॉर रूम नाम से एक न्यूज चैनल है, उसने हैप्पी बर्थडे खेमनेई करके इस तरह का ट्वीट कर दिया। इसका मतलब यह हुआ कि कहीं ना कहीं से इस बात में सच्चाई तो है, सरकार बस जवाबदेहिता तय नहीं कर रही है। हैप्पी बर्थडे खेमनेई करके इस तरह की जानकारी देना और न्यूज लगाना attack in response to Iranian missile, इसका मतलब कुछ तो है। दुनिया भर के न्यूज चैनल्स ने इसको ऐसे ले लिया कि खेमनेई के बर्थडे पे इन्होंने मिसाइल धमाका वहां कर दिया है। अमेरिका ने लेकिन अपना पल्ला झाड़ लिया, क्योंकि पहले ही ईरान उससे कह चुका था कि तुम दूर रहना। अमेरिका ने कहा कि मैं इजराइल पर हमले का जिम्मेदार नहीं, वो ईरान पर हमले का जिम्मेदार नहीं हूं।
हमले के लिए इजराइल ने ईरान को वार्निंग पहले ही दे दी थी, ऐसी भी मीडिया न्यूज आ रही हैं। फिलहाल के लिए हम तो यही कह सकते हैं कि फिलहाल एयर डिफेंस को लेकर के इस्फहान के क्षेत्र में ये कयास तो लगाए जा रहे हैं कि मिसाइल चलाई गई है, ईरान इसको इग्नोर करते चल रहा है। ईरान में बकायदा आप देखें तो इस प्रकार से ट्वीट करके जानकारी दी गई और जानकारी यह दी गई कि इस्फहान का जो न्यूज चैनल है, जो सरकारी न्यूज चैनल है आरआईबी न्यूज के नाम से, उसने दुनिया को दिखाया कि देखो इस्फहान में सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, नॉर्मल तरीके से दिन की शुरुआत हुई है, जैसे ऑफिस चलते हैं वैसे ही सिटी चल रहा है। तो जो लोग कह रहे हैं कि हमला हुआ है, हमें तो कुछ नजर नहीं आ रहा। दूसरा कह रहे हैं कि नाटांज जो जगह है वहां पर हमला हुआ है, तो बोले ये नाटांज की फोटो देख लो, यहां पर भी बकायदा सब कुछ बेहतर तरीके से चल रहा है, यहां पर भी मिसाइल लगा करके लोग खड़े हुए हैं, सब लोग लगाकर बढ़िया से अपनी तोप गोले लगाकर खड़े हैं। बोले यहां पर भी कुछ नहीं है, कोई भी एक्सप्लोजन का साइन यहां दिखाई नहीं दिया है, तो फिर किस बात की टेंशन। कुल मिलाकर के मैंने अगेन आपसे कहा सुर्खियों में बम फटाके हो चुके हैं, लेकिन ईरान इसको स्वीकार नहीं कर रहा है कि उसके ऊपर कुछ ऐसा हुआ है। लेकिन आईएईए ने अपनी तरफ से यह कंफर्म जरूर कर दिया है कि कोई भी सस्पिशियस ऑब्जेक्ट अगर इस्फहान के आसपास गिरा भी हो, उससे इनकी न्यूक्लियर साइट को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। अब ये कौन है आईएईए? दुनिया भर में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी के लिए काम करने वाली एजेंसी है। यह तय करती है कि युद्ध कितने भी भयानक क्यों ना हो, लेकिन एटॉमिक एनर्जी की जो साइट्स हैं, एटॉमिक रिएक्टर्स हैं या न्यूक्लियर बॉम्ब जहां रखे हुए हैं, वहां बम ना गिरे, यह सुनिश्चित करती है आईएईए। उसने अपनी तरफ से साफ साफ सबसे अर्ज की है कि भैया लड़ झगड़ कितना भी लो, न्यूक्लियर साइट पर हमला किसी को भी नहीं करना है। लेकिन फिर थोड़ा समय और बीतता है, न्यूज निकल कर आती है कि ईरान कहता है कि उसने बहुत सारे ड्रोन्स को जो इजराइल की तरफ से चलाए गए थे उन्हें हवा में ही मार गिराया है। तो पहले डिसाइड कर लो ईरान वालों की आपके ऊपर हमला हुआ भी है कि नहीं हुआ है। अब आप कह रहे हो कि आपने बहुत सारे ड्रोन्स को हवा में ही मार गिराया है, तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी निकल कर नहीं आ रही है। लेकिन यह तय है कि नेतन्याहू उस दिन से जब से ईरान ने इजराइल पर हमला किया है तब से शांत नहीं बैठे हैं। आखिरी रात को भी कहा जा रहा है कि आज सुबह की तस्वीर है ये, जिसमें नेतन्याहू अपने मोसाद के चीफ के साथ बैठकर, जो इनकी खुफिया एजेंसी है उसकी खुफिया एजेंसी के चीफ के साथ बैठकर बातचीत करते हुए एक तस्वीर जारी की है, जो अपने आप में एक बड़ा मैसेज माना जा रहा है कि हो सकता है इनके इस मैसेज में यही सेंस हो कि ये लोग कुछ ऐसा प्लान कर रहे हैं। ठीक है, बाकी इनके कुछ मंत्रियों ने लिखा है कि हमने स्केयर क्रो टांक दिया है, जैसे कहते हैं ना कि मरवा कौवा टांक दो, जिससे सब लोग डर के चलते रहें गांव में, जिसको बिजका बोलते हैं। अब देखना होगा खमनेई इसका क्या करते हैं। हालांकि ईरान की तरफ से कहा गया है कि वो इस विषय पर अभी कोई भी रिटेलिएशन प्लान नहीं कर रहा है कि उस पर हमला हुआ है तो वो कुछ करेगा, क्योंकि क्लैरिटी नहीं आ रही है ना। बाकी आपको जो न्यूज मार्केट में तैर रही थी मैंने वो आप तक पहुंचा दी है। बाकी जैसे और कोई अपडेट आता है मैं जरूर आप तक साझा करूंगा। फिलहाल के लिए इतना ही है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सो that भविष्य में अगर कोई अपडेट आता है तो मैं आप तक तुरंत पहुंचा दूंगा।
आपको उसका मैसेज मिल जाएगा, ठीक है ना। बाकी यदि आप में से कोई साथी हमारा नटराज बैच ज्वाइन करना चाहता है तो मोस्ट वेलकम है, मात्र सेवन फाइव डबल जीरो में आपको बैच ज्वाइन करने का ऑप्शन है। अगर डेडिकेटेडली कोई एथिक्स ज्वाइन करना चाहता है तो ट्रिपल नाइन में Apni Pathshala एप्लीकेशन पर ज्वाइन कर सकता है, और अगर मेरा कूपन कोड एथिक्स यूज करता है तो फोर नाइन नाइन के अंदर ही उन्हें हमारा कोर्स मिल जाता है। और जीए फाउंडेशन कोर्स की बात करें तो वन फोर डबल नाइन में रिकॉर्डेड फॉर्म में उपलब्ध है और सेवन डबल नाइन में पुराने विद्यार्थियों के लिए पूरी एक साल की वैलिडिटी के साथ, जिनके पास पहले जीए फाउंडेशन था उनके लिए उपलब्ध है। Thank you so much, अपना ख्याल रखें।